ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਦੇਸ਼ਵਾਸੀਓ, ਨਮਸਕਾਰ। MANN KIBAAT 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੀ ਤੁੰਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮਤਾ ਮਤਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਇਹ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ 95ਵਾਂ ਐਪੀਸੋਡ ਹੈ। ਅਸ ਬੜੀ ਤੇਜ਼ੀ ਕੰਨੈ MANN KIBAAT ਦੇ ਸ਼ਤਕ ਆह्ली ਬੱਖੀ ਬਧਾ ਕਰਨੇ ਆਂ। ਇਹ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ ਮੇਰੇ ਆस्तै 130 ਕਰੋੜ ਦੇਸ਼ਵਾਸੀਏਂ ਕन्नै जुड़ने दा इक होर माध्यम ऐ। ਹਰ ਐਪੀਸੋਡ ਸ਼ਾ ਪੈह्लें ग्राएं ਸ਼ਹਿरें ਥਮਾਂ ਆਈ ਦਿयेਂ ਢੇਰ ਸਾਰੀ ਚਿੱਠਿयेਂ ਗੀ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਬੱਚੇਂ ਸ਼ਾ ਲੇਈयै ਬਜ਼ੁਰਗें ਦੇ ਆਡੀਓ ਸੰਦੇਸ਼ें ਗੀ ਸੁਣਨਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਆस्तै इक आध्यात्मिक अनुभव आह्ला लेखा होंदा ऐ। ਸਾਥੀਓ, ਅੱਜੈ ਦੇ ਕਾਰਜਕ੍ਰਮ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਨੂਠੇ ਉਪਹਾਰ ਦੀ ਚਰਚਾ ਕन्नै ਕਰਨਾ ਚਾह्न्नां। ਤੇਲੰਗਾਨਾ ਦੇ ਰਾਜੰਨਾ ਸਿਰਸਿੱਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਇੱਕ ਬੁਨਕਰ ਭਰਾ ਐ ਯਿਲਧੀ ਹਰਿਪ੍ਰਸਾਦ ਗਾਰੂ। ਉ'नें ਮਿਗੀ ਆਪਣੇ ਹੱਥੈ ਕन्नै ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਦਾ ਇਹ ਲੋਗੋ बुनियै भेजेआ ऐ। ਇਹ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਉਪਹਾਰ ਦਿੱਖਿयै ते में हैरान गै रेही गेआ। ਹਰਿਪ੍ਰਸਾਦ ਜੀ ਗੀ ਆਪਣੀ ਕਲਾ 'ਚ ਇੰਨੀ म्हारत ਹਾਸਲ ऐ कि ओह् सारें दा ध्यान आकर्शित करी लैंदे न। ਹਰਿਪ੍ਰਸਾਦ ਜੀ ਨੇ ਹੱਥੈਂ ਕन्नै बुने दे ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਦੇ ਇਸ ਲੋਗੋ कन्नै गै मिगी इक चिट्ठी बी भेजी ऐ। एह्दे च उ'नें लिखे दा ऐ कि अगले साल ਜੀ ਟਵੰਟੀ शिखर सम्मेलन दी मेजबानी करना भारत आस्तै बड़े गै गौरव दी गल्ल ऐ। देश दी इस उपलब्धि दी खुशी च उ'नें ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਦਾ एह् लोगो अपने हत्थै कन्नै त्यार कीता ऐ। बुनाई दी एह् बेहतरीन प्रतिभा उ'नें गी अपने पिता शा वरासत च मिली ऐ और अज्ज ओह् पूरे जज्बे कन्नै एह्दे च लग्गे दे न। ਸਾਥੀਓ, ਕਿਸ਼ ਦਿਨ ਪੈह्लें ਗੈ ਮਿਗੀ ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਲੋਗੋ ਤੇ ਭਾਰਤ ਦੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਸੀ ਦੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਗੀ ਲਾਂਚ ਕਰਨੇ ਦਾ ਸੌਭਾਗਿਆ ਥੋਇਆ हा। ਇਸ ਲੋਗੋ ਦਾ ਚੁਣਾਅ ਇੱਕ ਪਬਲਿਕ ਕੰਟੈਸਟ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਹੋਆ हा। ਜਿਸलै ਮਿਗੀ ਹਰਿਪ੍ਰਸਾਦ ਗਾਰੂ ਪਾਸੇਆ ਭੇਜੇਆ गेदा एह् तोहफा ਮਿਲੇਆ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਮनै ਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵਿਚਾਰ ਉੱਠੇਆ। ਤੇਲੰਗਾਨਾ ਦੇ ਕੁਸੈ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਬੈਠੇ ਦਾ ਮਾह्नू ਬੀ ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਜਨੇह् ਸਮਿਟ ਕन्नै ਆਪਣੇ ਆਪै ਗੀ ਕਿੰਨਾ ਕਨੈਕਟ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰੀ ਸਕਦਾ ऐ, एह् दिक्खियै मिगी बड़ा अच्छा लग्गेआ। अज्ज ਹਰਿਪ੍ਰਸਾਦ ਗਾਰੂ ਜਨੇह् नेकां लोकें मिगी चिट्ठी भेजियै लिखेआ ऐ कि देश गी इन्ने बड्डे समिट दी मेजबानी मिलने कन्नै उं'दी छाती चौड़ी होई गेई ऐ। में तुं'दे कन्नै पुणे दे रौह्ने आह्ले सुब्बा राव चिल्लारा जी ते कोलकाता दे तुषार जगमोहन हुंदे संदेश दा बी जिक्र करगा। इ'नें ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਗੀ लेइयै भारत दे प्रोएक्टिव एफर्ट्स दी बड़ी सराह्ना कीती ऐ। ਸਾਥੀਓ, ਜੀ ਟਵੰਟੀ ਦੀ ਵਰਲਡ ਪਾਪੂਲੇਸ਼ਨ 'ਚ ਦੋ ਤਿਹਾਈ, ਵਰਲਡ ਟ੍ਰੇਡ 'ਚ ਤ੍ਰੈ ਚੌਥਾਈ ਔਰ ਵਰਲਡ ਜੀਡੀਪੀ 'ਚ 85 ਫੀਸਦ ਭਾਗੀਦਾਰੀ ਐ।
तुस कल्पना करी सकदे ओ, भारत हुनै शा त्रै दिन बाद यानी इक दिसंबर शा इन्ने बड्डे समूह दी, इन्ने समर्थवान समूह दी अध्यक्षता करने गी जा करदा ऐ। भारत आस्तै, हर भारतवासी आस्तै एह् किन्ना बड्डा मौका ऐ। एह् इस आस्तै बी होर खास होई जंदा ऐ की जे एह् जिम्मेदारी भारत गी आजादी दे अमृत काल च थ्होई ऐ। साथियो, जी ट्वेंटी दी अध्यक्षता साढ़े आस्तै इक बड्डा मौका बनियै आई ऐ। असेंगी इस मौके दा पूरा उपयोग करदे होई ग्लोबल गुड, विश्व कल्याण पर फोकस करना ऐ, भामें शांति होऐ जां एकता, पर्यावरण गी लेइयै संवेदनशीलता दी गल्ल होऐ जां फ्ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट दी, भारत कोल इं'दे कन्नै जुड़ी दी चुनौतियें दा समाधान ऐ। असें one earth, one family, one future दा जेह्ड़ा थीम दित्ता ऐ, उस कन्नै वसुधैव कुटुंबकम आस्तै साढ़ी प्रतिबद्धता जाहिर होंदी ऐ। अस म्हेशां आखने आं, ओम सर्वेषां स्वस्तिर्भवतु, सर्वेषां शांतिर्भवतु, सर्वेषां पूर्णं भवतु, सर्वेषां मंगलं भवतु। ओम शांतिः शांतिः शांतिः। यानी सारें दा कल्याण होऐ, सारें गी शांति मिलै, सारें गी पूर्णता मिलै ते सभनें दा मंगल होऐ। औने आह्ले दिनें च देशै दे बक्ख-बक्ख हिस्सें च जी ट्वेंटी कन्नै जुड़े दे नेकां कार्यक्रम आयोजित कीते जाङन। इस दौरान दुनिया दे बक्ख-बक्ख हिस्सें थमां लोकें गी थुआढ़े राज्यें च औने दा मौका मिलग। मिगी भरोसा ऐ जे तुस अपने इत्थूं दी संस्कृति दे विविध ते विशिश्ट रंगें गी दुनिया दे सामनै आह्नगे ते तुसें एह् बी चेता रक्खना ऐ जे जी ट्वेंटी च औने आह्ले लोक भामें इसलै इक डेलीगेट दे रूप च औन, पर भविक्ख दे टूरिस्ट बी हैन। मेरी तुसें सभनें कन्नै इक गुजारिश ऐ, खास तौर पर मेरे युवा साथियें कन्नै, हरि प्रसाद गारू आह्ला लेखा गै तुस बी कुसै ना कुसै रूपै च जी ट्वेंटी कन्नै जरूर जुड़ो। कपड़े पर जी ट्वेंटी दा भारती लोगो बड़े कूल तरीके कन्नै, स्टाइलिश तरीके कन्नै बनाया जाई सकदा ऐ, छापेआ जाई सकदा ऐ। में स्कूलें, कालजें, यूनिवर्सिटियें शा बी गुजारिश करङ जे ओह् अपने इत्थै जी ट्वेंटी कन्नै जुड़ी चर्चा, परिचर्चा, कंपीटिशन कराने दे मौके बनान। तुस G twenty dot in website पर जागे तां तुसेंगी अपनी दिलचस्पी दे मताबक उत्थै बड़ी सारी चीजां मिली जाङन। मेरे प्यारे देशवासियो, 18 ਨਵੰਬਰ ਗੀ पूरे देसै ने स्पेस सैक्टर च इक नमां इतिहास बनदे दिक्खेआ ऐ। इस दिन भारत ने अपने पैह्ले ऐसे राकेट गी अंतरिक्ष च भेजेआ जिसी भारत दे प्राइवेट सैक्टर ने डिजाइन ते त्यार कीता हा। इस राकेट दा नांऽ ऐ विक्रम एस। श्रीहरिकोटा शा स्वदेशी स्पेस स्टार्टअप दे इस पैह्ले राकेट ने जि'यां गै ऐतिहासिक उड़ान भरी, हर भारती दा सिर गर्व कन्नै उच्चा होई गेआ। साथियो, विक्रम एस राकेट मती सारी खूबियें कन्नै लैस ऐ। दूए राकेटें दी तुलना च एह् हौला बी ऐ ते सस्ता बी ऐ। इसदी डेवलपमेंट कास्ट अंतरिक्ष अभियान कन्नै जुड़े दे दूए देशें दी लागत शा बी बड़ी घट्ट ऐ। घट्ट कीमत च विश्व स्तरीय स्टैंडर्ड स्पेस टैक्नोलाजी च हून ते एह् भारत दी पंछान बनी चुकी ऐ। इस राकेट गी बनाने च इक होर नमीं टैक्नोलाजी दा इस्तेमाल होआ ऐ। तुस एह् जानियै हैरान रेही जागे जे इस राकेट दे किश जरूरी हिस्से थ्री डी प्रिंटिंग दे जरिए बनाए गेदे न। सच्च गै विक्रम एस दे लांच मिशन गी जेह्ड़ा प्रारंभ नांऽ दित्ता गेआ ऐ, ओह् बिल्कुल फिट बौंह्दा ऐ। एह् भारत च प्राइवेट स्पेस सैक्टर आस्तै इक नमें युग दे उदय दा प्रतीक ऐ। एह् देसै च आत्मविश्वास कन्नै भरोचे दे इक नमें युग दी शुरुआत ऐ। तुस कल्पना करी सकदे ओ, जेह्ड़े बच्चे कदें हत्थ कन्नै कागज दा हवाई ज्हाज बनाइयै डुआरदे हे, उ'नेंगी हून भारत च गै हवाई ज्हाज बनाने दा मौका मिला करदा ऐ। तुस कल्पना करी सकदे ओ कि जेह्ड़े बच्चे कदें चन्न तारें गी दिक्खियै असमान च आकृतियां बनांदे हे, उ'नेंगी हून भारत च गै राकेट बनाने दा मौका मिला करदा ऐ। स्पेस गी प्राइवेट सैक्टर आस्तै खोह्ले जाने दे बाद युवाएं दे एह् सुखने बी साकार होआ करदे न। राकेट बनांदे एह् नौजवान लगदा ऐ आखा करदे न, sky is not the limit. साथियो, भारत स्पेस सैक्टर च अपनी सफलता अपने पड़ोसी देशें कन्नै बी सांझा करा करदा ऐ। कल गै भारत ने इक सैटेलाइट लांच कीता जिसी भारत ते भूटान ने मिलियै डेवलप कीता ऐ। एह् सैटेलाइट बड़ियां गै अच्छे रैजोल्यूशन दियां तस्वीरां भेजग, जेह्दे कन्नै भूटान गी अपने प्राकृतिक संसाधनें दे प्रबंधन च मदाद मिलग। इस सैटेलाइट दी लांचिंग भारत भूटान दे मजबूत संबंधें दा प्रतिबिंब ऐ। साथियो, तुसें गौर कीता होग, पिछले किश MannKiBaat च असें स्पेस, टैक, इनोवेशन उप्पर मतियां गल्लां कीतियां न। इस दियां दो खास वजह न। इक ते एह् साढ़े युवा इस क्षेत्र च बड़ा गै शानदार कम्म करा करदे न। They are thinking big and achieving big. हून ओह् निक्कियें-निक्कियें उपलब्धियें कन्नै संतुश्ट होने आह्ले नेईं हैन।
दूआ एह् जे इनोवेशन ते वैल्यू क्रिएशन दे इस रोमांचक सफर च ओह् अपने बाकी युवा साथियें ते स्टार्टअप्स गी बी एनकरेज करा करदे न। साथियो, जिसलै अस टैक्नोलाजी कन्नै जुड़े दे इनोवेशन दी गल्ल करा करने आं तां ड्रोन्स गी कि'यां भुल्ली सकने आं? ड्रोन दे खेतर च बी भारत तेजिया कन्नै अग्गें बधा करदा ऐ। किश दिन पैह्ले असें दिक्खेआ जे कि'यां हिमाचल प्रदेश दे किन्नौर च ड्रोन्स दे जरिए सेब ट्रांसपोर्ट कीते गे। किन्नौर हिमाचल दा दूर-सुदूर जिला ऐ ते उत्थै इस मौसम च मती सारी बर्फ होंदी ऐ। इन्नी बर्फबारी च किन्नौर दा हफ्ते तक्कर राज्य दे बाकी हिस्से कन्नै संपर्क बड़ा मुश्कल होई जंदा ऐ। ऐसे च उत्थूं दा सेब दा ट्रांसपोर्टेशन बी उन्ना गै मुश्कल होंदा ऐ। हून ड्रोन टैक्नोलाजी कन्नै हिमाचल दे सोआदले किन्नौरी सेब लोकें तक्कर होर तौले पुज्जन लगङन। इस कन्नै साढ़े करसान भ्राऽ-भैनें दा खर्चा घट्ट होग, सेब टैमै पर मंडी पुज्जी सकग, सेब दी बर्बादी घट्ट होग। साथियो, अज्ज साढ़े देशवासी अपने इनोवेशन कन्नै उ'नें चीजें गी बी संभव बना'रदे न जिसदी पैह्ले कल्पना तक नेईं कीती जाई सकदी। इसी दिक्खियै कुसी खुशी नेईं होग? हाल दे ब'रें साढ़े देशै ने उपलब्धियें दा इक लम्मा सफर तैऽ कीता ऐ। मिगी पूरा विश्वास ऐ कि अस भारती ते खासकर साढ़ी युवा पीढ़ी हून रुकने आह्ली नेईं ऐ। प्यारे देशवासियो, अ'ऊं थुआढ़े लोकें आस्तै इक निक्की जनेही क्लिप प्ले करन जा करनां।
ਵੈਸ਼ਨਵ ਜਨ ਤੋ ਤੇਨੇ ਕਹੀਏ ਜੇ ਪੀਰ ਪਰਾਈ ਜਾਨ ਰੇ। ਵੈਸ਼ਨਵ ਜਨ ਤੋ ਤੇਨੇ ਕਹੀਏ ਜੇ ਪੀਰ ਪਰਾਈ ਜਾਨ ਰੇ। ਪਰ ਦੁਖੇ ਉਪਕਾਰ ਕਰੇ ਤੋਏ ਮਨ ਅਭਿਮਾਨ ਨਾਨ ਰੇ।
तुसें सभनें इस गीत गी कदें न कदें जरूर सुनेआ होग। आखर एह् बापू हुंदा पसंदीदा गीत जे ऐ। पर जेकर में एह् आखां जे इसगी सुरें च परोने आह्ले गायक ग्रीस दे न, तां तुस हैरान जरूर होई जागे ते एह् गल्ल तुसें गी गर्व कन्नै बी भरी देग। इस गीत गी गाने आह्ले ग्रीस दे गायक न कॉन्स्टेंटिनोस क्लाइजिस। उ'नें इसी गांधी जी दे इक सौ पंजाह्में जन्म जयंती समारोह दे दौरान गाया हा। पर अज्ज में उं'दी चर्चा कुसै होर वजह कन्नै करा करना।
उं'दे मनै च इंडिया ते इंडियन म्यूजिक गी लेइयै गजब दा पैशन ऐ। भारत कन्नै उ'नेंगी इन्ना लगाव ऐ, पिछले 42 ब'रें च ओह् लगभग हर ब'रै भारत आए न। उ'नेंगी भारती संगीत दे ओरिजिन, बक्ख-बक्ख इंडियन म्यूजिकल सिस्टम्स, बक्ख-बक्ख तरह दे राग, ताल ते रास दे कन्नै गै अलग-अलग घरानें दे बारे च बी स्टडी कीती ऐ। उ'नें भारती संगीत दियें केईं महान विभूतियें दे योगदान दा अध्ययन कीता ऐ। भारत दे क्लासिकल डांसेस दे बक्ख-बक्ख पैह्लुएं गी बी उ'नें नेड़ेआ समझेआ ऐ। भारत कन्नै जुड़े दे अपने इ'नें सारे तजर्बें गी हून उ'नें इक कताब च बड़ी गै खूबसूरती कन्नै परोया ऐ। इंडियन म्यूजिक नांऽ दी उं'दी कताब च तकरीबन 760 तस्वीरां न। इं'दे चा ज्यादातर तस्वीरां उ'नें आपूं गै खिच्ची दियां न। दूए देशें च भारती संस्कृति गी लेइयै ऐसा उत्साह ते आकर्शन वाकई नंद कन्नै भरी देने आह्ला ऐ। साथियो, किश हफ्ते पैह्लै इक होर खबर आई ही जेह्ड़ी असेंगी गर्व कन्नै भरी देने आह्ली ऐ। तुसें गी एह् जानियै खरा लग्गग जे गुजरे अट्ठें ब'रें च भारत थमां म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स दा एक्सपोर्ट साड्ढे त्रै गुणा बधी गेआ ऐ। इलैक्ट्रिकल म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स दी गल्ल करचै तां इं'दा एक्सपोर्ट 60 गुणा बधेआ ऐ। इस कन्नै पता चलदा ऐ जे भारती संस्कृति ते संगीत दा क्रेज दुनिया भरै च बधा करदा ऐ। इंडियन म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स दे सभनें शा बड्डे खरीदार USA, Germany, France, Japan ते यूके जनेह् विकसित देश न। साढ़े सभनें आस्तै एह् भागें आह्ली गल्ल ऐ जे साढ़े देशै च म्यूजिक, डांस ते आर्ट दी इन्नी समृद्ध विरासत ऐ। साथियो, महान मनीषी कवि भर्तृहरि गी अस सारे उं'दे द्वारा रचित नीति शतक आस्तै जानने आं। इक श्लोक च ओह् आखदे न जे कला, संगीत ते साहित्य कन्नै साढ़ा लगाव गै मानवता दी असली पंछान ऐ। वास्तव च साढ़ी संस्कृति इसी ह्यूमैनिटी शा बी उप्पर डिविनिटी तक्कर लेई जंदी ऐ। वेदें च सामवेद गी तां साढ़े बक्ख-बक्ख संगीतें दा स्रोत आखेआ जंदा ऐ। मां सरस्वती दी वीणा होऐ, भगवान श्री कृष्ण दी बंसरी होऐ जां फ्ही भोलेनाथ दा डमरू, साढ़े देवी-देवता बी संगीत शा बक्ख नेईं हैन। अस भारती हर चीज च संगीत तलाशी गै लैन्ने आं। भाएं ओह् नदी दी कलकल होऐ, बरखा दियां बूंदां होन, पक्षियें दा कलरव होऐ जां फ्ही हवा दा गूंजदा सुर, साढ़ी सभ्यता च संगीत हर बक्खी समाए दा ऐ। एह् संगीत न सिर्फ शरीर गी सकून दिंदा ऐ, बल्कि मन गी बी आनंदित करदा ऐ।
ਸੰਗੀਤ साढ़े समाज गी बी जोड़दा ऐ। जेकर भांगड़ा ते लावणी च जोश ते आनंद दा भाव ऐ, तां रविंद्र संगीत साढ़ी आत्मा गी खुश करी दिंदा ऐ। देश भरै दे आदिवासियें दियां बक्ख-बक्ख चाल्ली दियां संगीत परंपरां न। एह् असेंगी आपस च मिली-जुलियै ते प्रकृति दे कन्नै रौह्ने दी प्रेरणा दिंदियां न। साथियो, संगीत दी साढ़ी विधाएं न छड़ा साढ़ी संस्कृति गी समृद्ध कीता ऐ, सगुआं दुनिया भरै दे संगीत पर अपनी कदें नेईं मिटने आह्ली छाप छोड़ी ऐ। भारती संगीत दी मश्हूरी दुनिया दे कोने-कोने च फैली चुकी दी ऐ। में तुसें लोकें गी इक ऑडियो क्लिप सनान्नां। तुस सोचा करदे होगे जे घरै दे नेड़े कुसै मंदरै च भजन कीर्तन चला करदा ऐ, पर एह् आवाज़ बी तुं'दे तोड़ी भारत शा हजारां मील दूर बस्से दे दक्खन अमरीकी मुल्ख गुयाना थमां आई ऐ। उन्नमीं ते बीह्मीं सदी च बड़ी मती गिनतरी च साढ़े इत्थुआं लोक गुयाना गे हे। ओह् इत्थुआं भारत दी केईं परंपरां बी अपने कन्नै लेई गे हे। मिसाल दे तौर पर जि'यां अस भारत च होली मनान्ने आं, गुयाना च बी होली दा रंग सिर चढ़ियै बोलदा ऐ। जित्थै होली दे रंग होंदे न, उत्थै फगवा यानी फगुआ संगीत बी होंदा ऐ। गुयाना दे फगवा च उत्थै भगवान राम ते भगवान कृष्ण हुंदे कन्नै जुड़े दे ब्याह् दे गीत गाने दी इक खास परंपरा ऐ। इ'नें गीतें गी चौताल आखेआ जंदा ऐ। इ'नेंगी उस्सै चाल्ली दी धुन ते हाई पिच पर गाया जंदा ऐ जि'यां साढ़े इत्थै होंदा ऐ। इन्ना गै नेईं, गुयाना च चौताल मुकाबलेबाजी बी होंदी ऐ। इस्सै चाल्ली बड़े सारे भारती, खास तौर पर पूर्वी उत्तर प्रदेश ते बिहार दे लोक फिजी बी गे हे। ओह् पारंपरिक भजन कीर्तन गांदे हे जिं'दे च मुक्ख रूप कन्नै रामचरितमानस दे दोहे होंदे हे। उ'नें फिजी च बी भजन कीर्तन कन्नै जुड़ी दियां केईं मंडलियां बनाई लैतियां। फिजी च रामायण मंडली दे नांऽ कन्नै अज्ज बी दो ज्हार शा मती भजन कीर्तन मंडलियां न। इ'नेंगी अज्ज हर ग्रां म्हल्ले च दिक्खेआ जाई सकदा ऐ।
में ते इत्थै छड़ी किश गै मसालां दित्तियां न। जेकर तुस पूरी दुनिया च दिखगे तां एह् भारती संगीत गी चाह्ने आह्लें दी एह् सूची मती लम्मी ऐ। मेरे प्यारे देशवासियो, अस सब्भै म्हेशां इस गल्लै पर मान करने आं जे साढ़ा देश दुनिया च सभनें शा प्राचीन परंपराएं दा घर ऐ। इस करियै एह् साढ़ी जिम्मेदारी बी ऐ जे अस अपनी परंपराएं ते पारंपरिक ज्ञान गी संरक्षित करचै, ओह्दा संवर्धन बी करचै ते होई सकै ते उन्ना गै अग्गै बी बधाचै। ऐसा गै इक सराह्नेजोग जतन साढ़े पूर्वोत्तर राज्य नागालैंड दे किश साथी करा करदे न। मिगी एह् जतन बड़ा शैल लग्गा तां में सोचेआ इसी MannKiBaat दे श्रोताएं कन्नै बी सांझा करां। साथियो, नागालैंड च नागा समाज दी जीवन शैली, उं'दी कला संस्कृति ते संगीत एह् हर कुसै गी आकर्शित करदी ऐ। एह् साढ़े देसै दी गौरवशाली विरासत दा अहम हिस्सा ऐ। नागालैंड दे लोकें दा जीवन ते उं'दा कौशल इक टिकाऊ जीवन शैली लेई बी मते म्हत्तवपूर्ण न। इ'नें परंपराएं ते कौशल गी बचाइयै अगली पीढ़ी तक्कर पजाने लेई उत्थै दे लोकें इक संस्था बनाई ऐ जेह्दा नांऽ ऐ लिडिक्रोयू। नागा संस्कृति दे जेह्ड़े खूबसूरत आयाम बल्लें-बल्लें गुआचन लगी पेदे हे, लिडिक्रोयू संस्था ने उ'नेंगी परतियै जींदा करने दा कम्म कीता ऐ। मिसाल दे तौर पर नागा लोक संगीत अपने आपै च इक बड़ी समृद्ध विधा ऐ। इस संस्था ने नागा संगीत दियां एल्बमां लांच करने दा कम्म शुरू कीता ऐ। हुनै तोड़ी ऐसी त्रै एल्बमां लांच कीतियां जाई चुकी दियां न। एह् लोक लोक संगीत, लोक नाच कन्नै जुड़ी दियां वर्कशापां बी आयोजित करदे न। युवाएं गी इ'नें सभनें चीजें लेई सिखलाई बी दित्ती जंदी ऐ। इ'यै नेईं, नागालैंड दी रिवायती शैली च टल्ले बनाने, सिलाई-बुनाई जनेह् जेह्ड़े कम्म उं'दी बी सिखलाई युवाएं गी दित्ती जंदी ऐ। पूर्वोत्तर च बांस कन्नै बी किन्ने गै चाल्ली दे उत्पाद बनाए जंदे न। नमीं पीढ़ी दे युवाएं गी बांस दे उत्पाद बनाना बी सखाया जंदा ऐ। एह्दे कन्नै इ'नें युवाएं दा अपनी संस्कृति कन्नै जुड़ाव ते होंदा गै, कन्नै गै उं'दे लेई रोजगार दे नमें-नमें मौके बी पैदा होंदे न। नागा लोक संस्कृति दे बारे च मते कोला मते लोक जानन, एह्दे लेई बी लिडिक्रोयू दे लोक जतन करदे न। साथियो, तुं'दे इलाके च बी ऐसी सांस्कृतिक विधां ते परंपरां होङन। तुस बी अपने-अपने इलाके च इस चाल्ली दे जतन करी सकदे ओ। जेकर तुं'दी जानकारी च कुतै नेहा कोई अनोखा जतन होआ करदा ऐ तां तुस ओह्दी जानकारी मेरे कन्नै बी पक्क गै सांझी करो।
मेरे प्यारे देशवासियो, साढ़े इत्थै आखेआ गेआ ऐ, "विद्या धनम सर्वधन प्रधानम", यानी कोई जेकर विद्या दा दान करा करदा ऐ तां ओह् समाज दे हितै च सभनें शा बड्डा कम्म करा करदा ऐ। शिक्षा दे खेतर च बालेआ गेदा इक निक्का हारा दीया बी पूरे समाज गी रोशन करी सकदा ऐ। मिगी एह् दिक्खियै बड़ी खुशी होंदी ऐ जे अज्ज देश भरै च ऐसे केईं जतन कीते जा करदे न। यूपी दी राजधानी लखनऊ थमां सत्तर अस्सी किलोमीटर दूर हरदोई दा इक ग्रां ऐ बांसा। मिगी इस ग्रां दे जतिन ललित सिंह जी हुंदे बारे च जानकारी थ्होई ऐ, जेह्ड़े शिक्षा दी अलख जगाने च जुटे दे न। जतिन जी होरें द'ऊं ब'रे पैह्ले इत्थै सामुदायिक पुस्तकालय ते अनुसंधान केंद्र शुरू कीता हा। उं'दे इस केंद्र च हिंदी ते अंग्रेजी साहित्य, कंप्यूटर, कनून ते केईं सरकारी मतेहानें दियें त्यारियें कन्नै जुड़ी दियां त्रै ज्हार शा मतियां कताबां मजूद न। इस लाइब्रेरी च बच्चें दी पसंद दा बी पूरा ख्याल रक्खेआ गेआ ऐ। इत्थै मजूद कामिक्स दियां कताबां होन जां फ्ही शैक्षिक खडौने, बच्चें गी बड़े पसंद आवा करदे न। लौह्के बच्चे खेढ-खेढ च इत्थै नमीं-नमीं चीजां सिक्खन औंदे न। पढ़ाई ऑफलाइन होऐ जां फ्ही ऑनलाइन, करीब चाली स्वयंसेवी इस केंद्र पर विद्यार्थियें दा मार्गदर्शन करने च जुटे दे रौंह्दे न। हर रोज ग्रां दे तकरीबन अस्सी विद्यार्थी इस लाइब्रेरी च पढ़न औंदे न। साथियो, झारखंड दे संजय कश्यप जी बी गरीब बच्चें दे सुखनें गी नमीं उड़ान देआ करदे न। अपने विद्यार्थी जीवनै च संजय जी होरें गी शैल कताबें दी कमी दा सामना करना पेआ हा। नेहे च उ'नें पक्का निश्चय करी लैता जे कताबें दी कमी करी अपने इलाके दे बच्चें दा भविक्ख ओह् खराब नेईं होन देङन। अपने इस्सै मिशन दी वजह करी अज्ज ओह् झारखंड दे केईं जिलें च बच्चें लेई लाइब्रेरी मैन बनी गेदे न। संजय जी होरें जेल्लै अपनी नौकरी दी शुरुआत कीती ही, उ'नें पैह्ला पुस्तकालय अपने जद्दी ग्रां च बनोआया हा। नौकरी दे दरान उं'दा जित्थै बी तबादला होंदा हा, उत्थै ओह् गरीब ते आदिवासी बच्चें दी पढ़ाई लेई लाइब्रेरी खोह्लने दे मिशन च जुटी जंदे हे। ऐसा करदे होई उ'नें झारखंड दे केईं जिलें च बच्चें लेई लाइब्रेरी खोह्ल्ली दित्ती ऐ। लाइब्रेरी खोह्लने दा उं'दा एह् मिशन अज्ज इक समाजी आंदोलन दा रूप लै करदा ऐ। संजय जी होन जां जतिन जी, नेह् नेकां जतनें लेई में उं'दी खास सराह्ना करना। मेरे प्यारे देशवासियो, मैडिकल साइंस दी दुनिया ने शोध ते नमियें काढें दे कन्नै गै भलेआं आधुनिक टैक्नालोजी ते उपकरणें दे स्हारै बड़ी मती तरक्की कीती ऐ। पर किश बमारियां अज्ज बी साढ़े लेई बड़ी बड्डी चुनौती बनी दियां न।
ऐसी गै इक बमारी ऐ मस्क्यूलर डिस्ट्रॉफी। एह् मुक्ख रूप कन्नै इक ऐसी अनुवांशिक बमारी ऐ जेह्ड़ी कुसै बी उमरी च होई सकदी ऐ। एह्दे च शरीरै दियां मांसपेशियां कमजोर होन लगी पौंदियां न। रोगी लेई रोजमर्रा दे अपने निक्के-निक्के कम्म-काज करना बी औखा होई जंदा ऐ। ऐसे मरीजें दे इलाज ते दिक्खभाल लेई बड़े सेवा भाव दी लोड़ होंदी ऐ। साढ़े इत्थै हिमाचल प्रदेश च सोलन च इक ऐसा गै केंद्र ऐ जेह्ड़ा मस्क्यूलर डिस्ट्रॉफी दे मरीजें लेई मेद दी नमीं किरण बने दा ऐ। इस केंद्र दा नांऽ ऐ मानव मंदिर। इसी Indian Association of Muscular Dystrophy आसेआ संचालित कीता जा करदा ऐ। मानव मंदिर अपने नांऽ दे मुजब गै मनुक्ख सेवा दी नोखी मिसाल ऐ। इत्थै मरीजें लेई ओपीडी ते दाखले दियां सेवां त्रै-चार ब'रे पैह्ले शुरू होइयां हियां। मानव मंदर च करीब पंजाह् मरीजें लेई बिस्तरें दी सुविधा बी ऐ। फिजियोथेरेपी, इलैक्ट्रोथेरेपी ते हाइड्रोथेरेपी दे कन्नै-कन्नै योग प्राणायाम दी मदाद कन्नै बी इत्थै रोग दा इलाज कीता जंदा ऐ। साथियो, हर चाल्ली दी हाईटैक सुविधाएं दे राहें इस केंद्र च रोगियें दे जीवनै च सकारात्मक तब्दीलियां आह्नने दा बी जतन होंदा ऐ। मस्क्यूलर डिस्ट्रॉफी कन्नै जुड़ी दी इक चुनौती एह्दे बारै च जागरूकता दी कमी बी ऐ। इस करियै एह् केंद्र हिमाचल प्रदेश गै नेईं, देश भरै च मरीजें लेई जागरूकता शिविर बी आयोजित करदा ऐ। सभनें शा मता हौसला देने आह्ली गल्ल एह् ऐ जे इस संस्था दा प्रबंधन मुक्ख रूप कन्नै इस बमारी थमां पीड़ित लोक गै करा करदे न, जि'यां समाजी कार्यकर्ता Urmila Baldi ji, India Association of Muscular Dystrophy दियां अध्यक्ष भैन संजना गोयल जी ते इस एसोसिएशन दे गठन च अहम भूमिका नभाने आह्ले श्रीमान विपुल गोयल जी इस संस्थान लेई बड़ी म्हत्तवै आह्ली भूमिका नभाऽ करदे न। मानव मंदिर गी अस्पताल ते शोध केंद्र दे तौर पर विकसित करने दी कोशशां बी जारी न। एह्दे कन्नै इत्थै मरीजें गी होर बेहतर इलाज थ्होई सकग। में इस दिशा च कोशिश करा करदे सभनें लोकें दी दिलै कन्नै सराह्ना करना। कन्नै गै मस्क्यूलर डिस्ट्रॉफी दा सामना करा करदे सभनें लोकें दी बेह्तरी दी कामना बी करना। मेरे प्यारे देशवासियो, अज्ज MANN KI BAAT च असें देशवासियें दे जेह्ड़े रचनात्मक ते समाजी कम्में दी चर्चा कीती, ओह् देसै दी ऊर्जा ते उत्साह दियां मसालां न। अज्ज हर देशवासी कुसै ना कुसै खेतर च हर स्तर उप्पर देसै लेई किश बक्खरा कम्म करने दा जतन करा करदा ऐ। अज्जै दी चर्चा च गै असें दिक्खेआ जी ट्वेंटी जनेह् अंतर्राश्ट्री प्रायोजन च साढ़े इक बुनकर साथी ने अपनी जिम्मेदारी समझी, उस्सी नभाने लेई अग्गें आए।
इस्सै चाल्ली कोई पर्यावरण लेई जतन करा करदा ऐ, कोई पानी लेई कम्म करा करदा ऐ। किन्ने गै लोक शिक्षा, चिकित्सा ते विज्ञान टैक्नोलाजी थमां लेइयै संस्कृति, परंपराएं तक्कर गैर ममूली कम्म करा करदे न। नेहा इस करियै की जे अज्ज साढ़ा हर बसनीक अपनी जिम्मेदारी गी समझा करदा ऐ। जिसलै ऐसी जिम्मेदारी दी भावना कुसै राश्ट्र दे बसनीकै अंदर आई जंदी ऐ तां ओह्दा सनैह्री भविक्ख अपने आप तैऽ होई जंदा ऐ ते मुल्ख दे गै सनैह्री भविक्ख च साढ़ा सभनें दा बी सनैह्री भविक्ख ऐ। में इक बारी फ्ही देशवासियें गी उं'दे जतनें लेई नमन करना। अगले म्हीनै अस फ्ही मिलगे ते नेहे गै केईं होर उत्साह बधाने आह्ले विशें पर पक्क गै गल्ल करगे। अपने सुझाऽ ते विचार पक्क गै भेजदे र'वो। तुं'दा सभनें दा मता मता धन्नवाद।